जय हिंद दोस्तों, मैं राकेश Sirddhraj आपका मिशन ऑब्जेक्टिव जीएस में फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग पढ़ेंगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार का योगदान। बिहार के किन किन नेताओं ने योगदान दिया है बिहार के राष्ट्रीय आंदोलन में, किन किन स्थानों पर चर्चा हुआ, ये आपको कहाँ क्वेश्चन पूछेगा देख लीजिए। ये क्वेश्चन आपको बीपीएससी प्री में पूछेगा, बीपीएससी मेंस में पूछेगा। बिहार सचिवालय में एक टॉपिक दिया हुआ है, बिहार सचिवालय में भी एक टॉपिक दिया हुआ है, बिहार एसएससी में भी कौन सा टॉपिक है, ठीक है, बिहार एसएससी में भी दिया हुआ भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार की भूमिका या तो बिहार का योगदान, ये एक टॉपिक दिया हुआ है, वहाँ से भी क्वेश्चन आपको, वहाँ भी आपको क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, ठीक है। तो आप कोशिश करिए कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार का योगदान, किस किस आंदोलन में कौन कौन से नेता सक्रिय योगदान थे, कहाँ हिंसा हुआ, कहाँ अहिंसा हुआ, ठीक है, ये में इसमें हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करते हैं हम लोग असहयोग आंदोलन से, ठीक है। बिहार में असहयोग आंदोलन मतलब असहयोग आंदोलन और बिहार, ठीक है। तो असहयोग आंदोलन पहले तो आप जान लीजिए कि असहयोग आंदोलन कब हुआ था। तो ये शुरू केंद्र लेवल पर महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया था, ये आंदोलन था। केंद्र लेवल पर ये कब शुरुआत हुआ था? तो केंद्र लेवल पर ये शुरुआत अगस्त, मतलब 1 अगस्त 1920 को नागपुर अधिवेशन में प्रस्ताव पारित करके हुआ था। मतलब अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि असहयोग आंदोलन का शुरुआत कब हुआ था, तो 1 अगस्त 1920 में। किस अधिवेशन में इसका प्रस्ताव पारित किया गया था? तो नागपुर अधिवेशन में, ठीक है। संजोग से इसी दिन 1 अगस्त को ही बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। बड़ा दिन से वो थोड़ा बीमार थे, तो इसी दिन इनकी मृत्यु हो जाती है। फिर भी असहयोग आंदोलन का शुरुआत किया गया, ठीक है। और समाप्ति कब हुआ था? समाप्ति 5 फरवरी 1922 को हुआ था, ठीक है। किस कांड के दौरान? चौरी चौरा कांड के दौरान महात्मा गांधी ने इस आंदोलन को वापस ले लिया। ये थोड़ा सा है केंद्र लेवल की चर्चा है। हम लोग अपना बिहार के बारे में पढ़ेंगे, तो आइए चलते हैं बिहार में क्या क्या हुआ था, थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं। चलिए आइए, बिहार में असहयोग आंदोलन। सबसे पहले आप लाइक कर दीजिए चैनल को, ठीक है, और सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए शुरू से हम पढ़ते हैं बिहार के बारे में। जब देखिए पूरा केंद्र लेवल पर जब असहयोग आंदोलन शुरुआत हुई तो बिहार में भी, क्योंकि बिहार का बंदा कभी पीछे नहीं रहेगा, ये तो आप जानते ही हैं। तो आप जान लीजिए कि अगस्त 1920 में, कब? अगस्त 1920 में ही बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी की बैठक बुलाई गई। बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी की बैठक बुलाई गई। बैठक कहाँ हुआ? भागलपुर में हुआ था। इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? राजेंद्र प्रसाद जी कर रहे थे, आप तो जानते ही हैं। इसका देखिए, और इस कमेटी में ही प्रस्ताव पारित किया गया कि बिहार में भी असहयोग आंदोलन किया जाए। ये प्रस्ताव पारित किए थे ब्रजकिशोर प्रसाद जी ने। यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा आपको ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। बिहार में असहयोग आंदोलन पूछ देगा तो शुरुआत कब हुआ, तो यही बिहार प्रदेश कमेटी के प्रस्ताव पारित करने के बाद अगस्त 1920 में ही शुरुआत हुआ था। इस कमेटी की अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद जी कर रहे थे। और प्रस्ताव पारित किसने, मतलब प्रस्ताव लाया किसने था बैठक में असहयोग आंदोलन, तो ब्रज किशोर प्रसाद। यहाँ तक बात आपको याद होना चाहिए। ये कमेटी कहाँ हो रहा था, बैठक हुआ था भागलपुर में, इतना बात आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान प्रमुख कार्य। असहयोग आंदोलन जब बिहार में चल रहा था तो कौन कौन से कार्य हुए थे? सबसे पहला कार्य आप याद कर लीजिएगा 16 फरवरी 1921, ये बात याद रखिएगा, बिहार विद्यापीठ की स्थापना हुई थी जिसका उद्घाटन खुद गांधी जी ने किए थे। बिहार विद्यापीठ की स्थापना किया गया था 16 फरवरी 1921 को, इसकी उद्घाटन किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने किया था। कुलपति कौन बने थे बिहार विद्यापीठ का? तो ब्रज किशोर प्रसाद। ब्रज किशोर प्रसाद को कुलपति बनाया गया था और कुलाधिपति मजरुल हक को बनाया गया था, ठीक है। वही मजरुल हक है जो सदाकत आश्रम की स्थापना 30 सितंबर 1921 को किया था। 30 सितंबर 1921 को सदाकत आश्रम की पटना में स्थापना किया था मजरुल हक जी ने। और यहीं से एक, एक पत्रिका निकालते थे मदरलैंड, ठीक है। मदरलैंड पत्रिका सदाकत आश्रम से ही निकलती थी, जो कि अंग्रेजों के विरुद्ध ये क्या करते थे, असंतोष को मतलब उजागर करते थे। और मजरुल हक के द्वारा आपसे क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा सकता है कि सदाकत आश्रम की स्थापना कहाँ हुआ, पटना में, किसने किया, तो मजरुल हक ने। और मदरलैंड पत्रिका का संपादन कौन करते थे, तो ये मजरुल हक करते थे। कहाँ से प्रकाशित होती थी, तो ये सदाकत आश्रम से ही निकलती थी। इतना बात आपको याद होना चाहिए। बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान क्या क्या कार्य किया गया था, और भी कार्य हैं, ठीक है। चलिए आइए, बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना किया गया था। देखिए हुआ क्या था, थोड़ा सा आप सुन लीजिए कि बिहार में जब जब पूरा केंद्र लेवल पर जब असहयोग आंदोलन हो रहा था तो कुछ लोगों ने अपनी नौकरियां छोड़ रहे थे, कुछ लोग जो स्टूडेंट थे वो पढ़ाई छोड़ रहे थे, मतलब सरकारी स्कूल संस्थान शिक्षा संस्थान का क्या कर रहे थे, विरोध कर रहे थे। ये प्राइवेट मतलब ये अपना स्वदेशी पर जोर दे रहे थे। तो कुछ बड़े-बड़े नेताओं ने, जो कि बहुत बहुत से पढ़े लिखे नेता थे, उन्होंने सोचा कि अगर ऐसा चलता रहा तो स्टूडेंट का क्या हो जाएगा, स्टूडेंट का भविष्य खतरे में पड़ जाएगा, इसलिए उन्होंने अपना शिक्षा संस्थान खोले और बने। देखिए उसी में बिहार विद्यापीठ बना था, उसी में बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो देखिए बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना हुई थी, इसका प्रथम प्राचार्य कौन बने थे, राजेंद्र प्रसाद जी बने थे, ठीक है। फिर नवंबर 1921 में राष्ट्रीय कौमी सेवा दल की स्थापना किया गया था, ठीक है। ये कब हो रहा है, बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान, ठीक है, यानी 1920 से 22 से के भीतर, ठीक है। फिर 1921 में प्रिंस ऑफ वेल्स आया भारत। प्रिंस ऑफ वेल्स यानी प्रिंस का वेल्स का राजकुमार भारत आए थे 1921 में, जो कि पटना कब पहुंचे थे, 1921 में पहुंचे थे। तो इनका आगमन पटना में हुआ था, तो इसका बहुत बहिष्कार किया गया था। बिहार में असहयोग आंदोलन दो चरण से हो रहा था। एक तरफ तो सब नौकरियां छोड़ रहे थे और क्या कर रहे थे, शिक्षा संस्थान छोड़ रहे थे, ठीक है, और दूसरी तरफ त्याग भी कर रहे थे और बहिष्कार कर रहे थे और स्वदेश पर बढ़ावा दे रहे थे। स्वदेश पर बढ़ावा देने का कार्य जो है ब्रजकिशोर प्रसाद कर रहे थे, ठीक है। यही नहीं कहा था कि हम स्वदेशी आंदोलन भी बिहार के असहयोग आंदोलन में स्वदेशी आंदोलन भी चलवा दिए थे, किसने, ब्रजकिशोर प्रसाद ने, ठीक है। फिर आइए बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान प्रमुख केंद्र कहाँ कहाँ रहा, तो पटना तो आप जान रहे हैं कि मुख्य केंद्र पटना था, पटना इसका क्या था, मुख्य केंद्र था। मुंगेर में जुबैर, मुंगेर में जुबैर का नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है, मोहम्मद जुबैर का नाम मुंगेर के जेल से इन्होंने नेतृत्व किया, ठीक है। असहयोग आंदोलन के दौरान अगर मुंगेर से बात बोल दे तो आप जुबैर याद रख लीजिएगा, ठीक है। मुजफ्फरपुर में बहुत बड़े मात्रा में यहाँ विद्रोह हो रहा था असहयोग आंदोलन का, बहुत बड़ा अगर केंद्र आपसे पूछ देगा तो मुजफ्फरपुर, ठीक है। फिर छपरा, छपरा से राहुल संकृत्यायन थे, राहुल संकृत्यायन छपरा से थे, ठीक है। गया, भागलपुर, शाहाबाद, शाहाबाद मतलब ये भोजपुर, ठीक है। तो ये सब क्या थे, प्रमुख केंद्र था। असहयोग आंदोलन का अगर प्रमुख केंद्र पूछ दिया जाए, मुख्य पूछे तो पटना, और बोलेगा कि और कौन कौन सा केंद्र था, तो मुंगेर, मुजफ्फरपुर, छपरा, शाहाबाद, गया, भागलपुर, ये सब क्षेत्र थे। मुंगेर से कई बार क्वेश्चन पूछा गया तो मोहम्मद जुबैर यहाँ से नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है। छपरा से पूछा गया तो राहुल संकृत्यायन, ठीक है। फिर आज ये थोड़ा सा कुछ कुछ प्रमुख नेता के बारे में देख लेते हैं कि असहयोग आंदोलन के दौरान प्रमुख नेता कौन कौन थे। आप राजेंद्र प्रसाद के तो चर्चा मैं कर ही चुका हूँ, राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, बिहार महाविद्यालय के स्थापना में प्रथम प्रचार भी रहे थे। राष्ट्रीय जो पहला दिन हुआ था उसमें अध्यक्ष यही थे। ब्रजकिशोर प्रसाद के बात हो गया। जय जयकर जयप्रकाश नारायण के बाद, जयप्रकाश नारायण के बाद अब याद रखिए कि जब ये असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था तो इनका परीक्षा में मात्र 20 दिन बाकी था, तो इन्होंने क्या किया, कॉलेज को त्याग दिया था। ये इनका अहम रोल है जयप्रकाश नारायण का, ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। श्री कृष्ण सिंह थे, मोहम्मद जुबैर थे, बता ही दिए मोहम्मद जुबैर मुंगेर से, मजरूल हक पटना से, सदाकत आश्रम, ये सब क्या थे, बिहार के प्रमुख नेता थे जिन्होंने असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में सक्रिय भूमिका निभा रहे थे, ठीक है। तो आपको अगर अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ से ही क्वेश्चन आपको अगर बीपीएससी से क्वेश्चन पूछेगा तो बीपीएससी में या तो बिहार एसएससी में पूछ, पूछे, पूछेगा तो इतना सही पूछेगा जो कि बिहार में असहयोग आंदोलन के भूमिका में, ठीक है। इससे ज़्यादा नहीं पूछने वाला और प्रीवियस में भी इसी तक दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए, अगर अच्छा लग रहा है तो आप चैनल को एक बार लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।